दोस्तों, arvind kejriwal यानी कि दिल्ली सरकार के बारे में कौन नहीं जानता, लेकिन आज हम उनके जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी रोचक बातें बताने जा रहे हैं जो शायद आपने अब तक कहीं नहीं सुना होगा। तो आइए शुरू करते हैं। arvind kejriwal जो कि वर्तमान में एक सफल राजनीतिक, कुशल राजनीतिक बोल सकते हैं, ठीक ना, और दिल्ली सरकार हैं तथा आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक भी हैं, ठीक ना। और दिल्ली में ये अपने मुख्यमंत्री पद पर काफ़ी फेमस हैं पूरे देश में, यहाँ तक कि विदेशों में भी, ठीक। अब बात कर लेते हैं इनके लाइफ से जुड़ी कुछ बातें, ठीक ना। तो इनका जन्म हरियाणा के हिसार शहर में हुआ था अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ में, यानी कि अभी इनका उम्र हो रहा है बावन वर्ष, यानी कि 52 ईयर, ठीक। अब बता दूं, इन्होंने आईआईटी खड़गपुर से अपनी स्नातक की डिग्री प्राप्त की। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में आईसीएस यानी कि भारतीय जो सिविल सेवा होता है परीक्षा, भारत की सबसे बड़ी परीक्षा होती है, इसमें उन्होंने सफल पाया और उन्नीस सौ बानवे बैच के ये आईआरएस यानी कि इंडियन रेवेन्यू सर्विस, भारतीय राजस्व सेवा विभाग में भर्ती हो गए हैं और इन्हें नियुक्ति मिली दिल्ली का आयकर आयुक्त कार्यालय, ठीक ना, दिल्ली में इन्हें नौकरी मिल गई। अब ये अपने कार्य पूरे अच्छे से किए। इसके बाद इन्होंने लगा कि मुझे पॉलिटिक्स में आना चाहिए और वर्ष 2006 में इन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया। क्यों दिया? क्योंकि ये सूचना का अधिकार के लिए इन्होंने अभियान शुरू कर दी थी, जिसके कारण दिल्ली में 2001 में सूचना का अधिकार और पूरे राष्ट्रीय स्तर पर 2005 में सूचना का अधिकार को पूरी तरह से इन्होंने फैलाने में काफ़ी सहयोग दिया, ठीक ना। इनके साथ कई अभियानकर्ताएं भी थे और इनकी अभियान सफल भी हुई। 2005 में आरटीआई जो कि राष्ट्र का सूचना देने के लिए काफ़ी है, ठीक ना, ये सूचना का अधिकार के काफ़ी फेमस हुए और इन्हें सूचना के अधिकार के लिए कई अवार्ड भी मिले गए। अब इसकी बात करते हैं हम राजनीतिक जीवन के बारे में। तो राजनीतिक जीवन में ये वर्ष 2012 में उतरे, अक्टूबर 2012 में। इन्हें कहा जाता है कि ये अब एक टोपी पहने, ठीक ना, और कहा 2012 में अपने टोपी में एक लिखवा दिया कि मैं आम आदमी हूँ, जिसे अन्ना टोपी या फिर गांधी टोपी भी कहा जाता है। अब बता दूं कि इनकी आम आदमी पार्टी का गठन कब हुआ, तो 26 नवंबर 2012 में दिल्ली के जंतर मंतर के समीप इनके जो पार्टी है आम आदमी पार्टी का गठन हुआ, ठीक। अब बता दूं ये दिल्ली सरकार यानी कि दिल्ली विधानसभा चुनाव कब लड़े, तो वर्ष 2013 में जब दिल्ली विधानसभा चुनाव हो रहा था उस वक्त जब पिछले 15 वर्षों से शीला दीक्षित जो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री थी पूर्व, ठीक ना, उनके समक्ष ये चुनाव लड़े और दिल्ली विधानसभा चुनाव लड़े, पहला स्थान प्राप्त किए, दूसरा स्थान बीजेपी का था और तीसरा स्थान कांग्रेस का था। वर्ष 2013 में इनकी सीटों की बता दूं तो 70 सीटों में से इन्हें 28 सीटें मिली थी और ये सफल भी हो गए हैं, ठीक। अब बता दो 2015 का चुनाव, तो 2015 के चुनाव में 70 सीटों में सड़सठ सीटें मिली, जो कि भूतपूर्व इतिहास के कहीं भी मायने में दर्ज नहीं था। इन्होंने ये इतिहास दर्ज कर दिया और ये लगातार तीन वर्ष बार दिल्ली का चुनाव जीतकर मुख्यमंत्री पद पर हैं, ठीक ना। और अब इनकी अवार्ड के बारे में बात करेंगे, उसके हम उनके बाद उनके निजी लाइफ के बारे में बात करेंगे। तो अवार्ड इन्हें 2006 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड प्राप्त किया है। 2014 में इन्हें विश्व के प्रभावशाली व्यक्तियों में से शामिल किया गया है, ठीक ना। अब बता दूं इनके निजी लाइफ के बारे में, यानी कि इनके जीवन के बारे में, तो इनकी शादी एक सुनीता अग्रवाल नामक महिला से हुई है, ठीक ना, जो कि आईआरएस अधिकारी थे, यानी कि भारतीय राजस्व सेवा में वो भी थे और वे उन्नीस सौ बानवे बैच के अधिकारी थे, ठीक। और इनके अब बच्चे की बात करें तो इनके वर्तमान में दो बच्चे हैं, ठीक, और दोनों अग्रवाल जी का बेटा सुपुत्र, मतलब अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इतने टैलेंटेड हैं तो इनके बच्चे भी कितने टैलेंटेड होंगे, ठीक है ना। तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको ये जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अन्य दोस्तों को वीडियो को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा।